ओके बेटा, चलो ध्यान दो अभी सब यहाँ पे। NPO not for profit organisation sir ये चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले जिनको जो भी आ रहा है तो मेरा अजम्पशन तो ये रहेगा सर हम जीरो पे चले जाते हैं पहले और फिर शुरुआत करेंगे। सबसे पहले तो सर एनपीओ मैंने जितना टाइम आपको हमने फाइनल अकाउंट पे दिया करके, राइट, और फाइनल अकाउंट अब ऑलमोस्ट सारे बच्चों को कहीं ना कहीं एक कॉन्फिडेंस आ गया है कि सर आता आम्ही खूप चांगल्या लेवलवर आहोत, राइट, कि जितना, और फाइनल अकाउंट में मेरा टाइम भी आपको कम दिया गया क्योंकि ज्यादा करके मैम ही प्रैक्टिस करवा रहे थे करके, राइट। और मुझे पता था कि ये चैप्टर कहीं ना कहीं हर किसी ने कभी ना कभी शुरुआत इसी चैप्टर से की थी, तो इसमें तो डाउट आने के सवाल ही नहीं आते। बट अब जो चैप्टर शुरू हो रहा है एनपीओ, इसमें दो सबसे बड़ी दुविधा है जो प्रॉब्लमेटिक है, जिससे ये, ये चैप्टर डिफिकल्ट हो रहा है। सबसे पहला प्रॉब्लम है इस चीज का, भावना को समझो, हैंडराइटिंग में लिख रहा हूँ लेकिन कुछ एटीट्यूड का तुम्हारे। सर क्या प्रॉब्लम है इस चैप्टर को? पहले से अगर मैंने दस लोगों को पूछा ना बेटा एनपीओ कैसे है, तो दस में से आठ बच्चे बोलते हैं सर एनपीओ ना खूप अवघड है, अरे एनपीओ तो आम्हाला येऊ शकत नाही, एनपीओ तो खूप प्रॉब्लमेटिक है। तो ये पहली सोच तुम बदलो, एनपीओ जैसे सिंपल चैप्टर कोई हो नहीं सकता, राइट। रिकॉर्डिंग शुरू की है तो ऑलरेडी अरे बच्चे जल्दी जल्दी आओ करके, ठीक है। सो एनपीओ जैसा सिंपल चैप्टर नहीं हो सकता, कुछ बातें समझनी पड़ेगी। पहला मुद्दा है तुमको पहले जीरो होना पड़ेगा सर। और अब मैं जितना भी कल भी तुम्हारा एक्स्ट्रा सेशन में लूंगा, राइट, एक्स्ट्रा सेशन मतलब कि दो तीन घंटा मेरे को तुमसे मिलना पड़ेगा, एक स्ट्रक्चर तुम्हारे दिमाग में सेट करना पड़ेगा, उसके बाद ये चैप्टर डिफिकल्ट नहीं है। सर एनपीओ में पहले मैं कंपैरिजन कराता हूँ, सर क्या कंपैरिजन है एनपीओ और अपने फाइनल अकाउंट का, पे अटेंशन बेटा, सिर्फ यहाँ पे ध्यान देना। सर फाइनल अकाउंट में मेरा क्वेश्चन क्या होता था, जरा बना बताना तो, क्वेश्चन में क्या आता था, क्या आता था मतलब सर, अरे ट्रायल बैलेंस आता था कि क्या आता था क्वेश्चन में, लेजर आते थे, जनरल एंट्री आते थे। फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन क्या होता था बोलना, तुम मत बोलो, मैं भी शांत बैठा रहूंगा। मैम का
Trial balance.
Trial balance.
Trial.
Trial balance आता है सर। ट्रायल बैलेंस अभी इतने सम किए तो तुमको ढोकलो पता होना चाहिए, उसको ट्रायल बैलेंस कहते हैं, जिससे तुम वो है ना पॉइंट उठा रहे थे और उसके नीचे एडजस्टमेंट होते थे, ऐसे तुम्हारा कुछ तो फॉर्मेट था। सर एनपीओ में क्वेश्चन क्या रहता है, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, ये तुम्हारा क्वेश्चन रहता है एनपीओ में बारहवीं लेवल पे, यही क्वेश्चन है। तो जैसे वहां पे ट्रायल बैलेंस से तुमने कुछ अमाउंट उठाई थी और तुमने दो जगह पे वो भेजी थी, तीन जगह पे वो भेजी थी, कौन सी दो तीन जगह थी सर वो? सर एक आपका ट्रेडिंग अकाउंट था, एक आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट था और एक आपका बैलेंस शीट था। और अब इसमें
सर आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है।
सबको ब्रेक हो रही है क्या किसी पर्टिकुलर बच्चों को ही हो रहा है? एवरीवन, क्या मेरा आवाज ब्रेक हो रहा है? एवरीवन
नहीं सर।
नहीं sir.
Sir प्लीज आप रेंज लगाओ, जिनको ब्रेक हो रहा है प्लीज आप अपना रेंज चेक करो।
No, sir.
आई थिंक सो मेरा तो पूरा वाईफाई कनेक्शन सही है। तो समझो बेटा, ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। एनपीओ का डर निकालने के लिए ये लेक्चर है, ऐसे समझ लो। और एनपीओ तुमको हंड्रेड परसेंट आएगा, इसकी गारंटी मेरी है, कुछ डिफिकल्ट नहीं है सर। सर ट्रायल बैलेंस दिया होता था, एडजस्टमेंट दी होती थी, trading, profit and loss, balance sheet हमने समझा। ट्रेडिंग से क्या आता था, क्या रिजल्ट मिलता था? ग्रॉस प्रॉफिट, और बोलो क्या ग्रॉस प्रॉफिट नहीं तो बोलो क्या, इधर ग्रॉस प्रॉफिट और व्हाट ग्रॉस लॉस, और पी एंड एल से क्या मिलता था, नेट प्रॉफिट और not net loss.
Net profit net
और वहां पे तीन अकाउंट थे बनाने, और फाइन अपना जो एनपीओ है सबसे इजी इसीलिए हो जाता है। Just a minute, just a minute sir, एक मिनट। ओके चलो, अब रिसीट एंड पेमेंट में तो काम क्यों सिंपल है सर? एक अकाउंट तुमको बनाना है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट मालिक। अगर तुमको थोड़ा देखो ब्लर दिख रहा है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, और दूसरा बनाना है बैलेंस शीट। सर सबस्क्रिप्शन वाला एडजस्टमेंट खूप अवघड जातं सर, ते प्रीवियस ईयर नेक्स्ट ईयर खूप अवघड जातं, एनपीओ आम्ही केलंच नाहीये। ठीक है बेटा, अब तेरे को मैं कुछ नहीं सिखाने वाला, और एक चीज बताऊंगा बिना कुछ ज्यादा सिखाए, पे अटेंशन सिर्फ। मैंने कहा कि मेरा क्वेश्चन क्या होता है, मेरा क्वेश्चन होता है रिसीट एंड पेमेंट। तो इस साइड को मेरे को रिसीट्स और पेमेंट साइड को यहाँ पे दिया गया है फर्नीचर, तो मैंने फर्नीचर खरीदा। अब सवाल ये है कि ये कौन से साइड को जाएगा, मतलब ये इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा फर्नीचर या बैलेंस शीट में जाएगा, बोलो तो।
Balance sheet.
Balance sheet sir ये तो ट्रेडिंग जैसा ही है ना, मतलब जो वहां पे सॉरी ट्रायल बैलेंस जैसा हम फर्नीचर किधर डालते थे, बैलेंस शीट में डालते थे, मशीनरी खरीदा किधर पोस्ट करते थे, बैलेंस शीट में पोस्ट करते थे। तो बेटा अब जो मैं सिखाने वाला हूँ, पहले तो याद रखो तुमको एनपीओ कितना परसेंट आता है बिना कुछ किए, कितना परसेंट सीखना है सर, टेन परसेंट सीखना है सर। इस क्या मतलब आपका, वापस एक बार बताओ, नहीं समझा, सब चीजें समझा होगा। क्या तुमको आउटस्टैंडिंग सैलरी के दो इफेक्ट देने आते हैं क्या? यस सर। सैलरी में आप क्या करते हो, ऐड, और दूसरा इफेक्ट किधर लिखते हो, बैलेंस शीट लायबिलिटी साइड। क्या सर एनपीओ में भी आउटस्टैंडिंग सैलरी का एडजस्टमेंट आता है क्या? आता है। सेम इफेक्ट जाते हैं क्या? सेम इफेक्ट जाते हैं। सर तुमको क्या डिप्रिसिएशन के दो इफेक्ट देने आते हैं क्या? हाँ। तुम बोलोगे सर एक इफेक्ट डिप्रिसिएशन का असेट में से माइनस होता है सर, और दूसरा इफेक्ट प्रॉफिट एंड लॉस को जाता है। वैसे ही यहाँ पे एक इफेक्ट असेट में से माइनस होगा और दूसरा इफेक्ट इनकम एंड एक्सपेंडिचर को जाएगा।
क्या मजाक कर रहे हो सर? मैं वही कह रहा हूं कि टेन परसेंट ज्ञान आपको लेना है, बाकी तो आपको सब आ रहा है मालिक। और एक चीज याद रखिए, जैसे मैं अगर हर बंदा पहले यही बताता है कि यहाँ पे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनता है सबसे पहले तो, और लिखते वक्त आपके डेबिट साइड को आप लिखते हो एक्सपेंडिचर और क्रेडिट साइड को लिखते हो इनकम। अब ये ध्यान में रखना, क्योंकि बच्चा क्या करता है, रिसीट एंड पेमेंट उसको पता है, और उसको पता है रिसीट के इस साइड को रिसीट आता नाम के हिसाब से हिसाब से और आगे पेमेंट आता। तो इनकम में भी बच्चों को मैंने गलतियां करते हुए देखा है, फॉर्मेट में गलती, इधर लिखते इनकम है इधर लिखते एक्सपेंडिचर। अबे डोकले, ये रिसीट एंड पेमेंट थोड़ी ना है, पहले रिसीट एंड बाद में पेमेंट। अगर मैं फॉर्मेट से बताने की बात करूं, अभी मैं बोल रहा हूं, मैं सिखा नहीं रहा हूं, मुझे पहले आपको नेचर सिखाना है, मतलब स्ट्रक्चर एकदम सेट है मेरा। मैं पहले तुमको ज्ञान दूंगा कि what is receipt and payment वाला अकाउंट, उसमें क्या क्या चीजें होती है, और वो दो ही जगह जिंदगी में जाती है। वो पी एंड ट्रायल बैलेंस तो भी तीन जगह जाता था, trading, P and L and balance sheet, वहां तो भी लफड़े थे कि सर अगर ट्रेडिंग का गलती से किधर पोस्ट कर दिया, पी एंड एल में पोस्ट कर दिया तो प्रॉब्लम, पी एंड एल का ट्रेडिंग में पोस्ट कर दिया तो प्रॉब्लम। इधर तो एकदम सॉर्टेड, या तो जाएगा किधर सर इनकम एक्सपेंडिचर, नहीं तो जाएगा बैलेंस शीट, कोई टेंशन नहीं। तो तेरे गलती होने के चांसेस, प्रोबेबिलिटी फाइनल अकाउंट से तो यहाँ पे बहुत कम है। हाँ, वो effect previous year, next year, current year में हूं ना, वो समझा दूंगा, भावनाएं समझ लो पहले तो। Sir income and expenditure for the year ended वाला फॉर्मेट बनता है सर, इसमें डेबिट साइड को आपका एक्सपेंडिचर होता है सर और क्रेडिट साइड को इनकम होता है। और सर एक चीज याद रखो, अगर आपका इनकम ज्यादा है, राइट, मतलब इनकम है सपोज दो लाख रुपए और आपका एक्सपेंडिचर है कितना, one lakh seventy thousand rupees, तो यहाँ पे जो बैलेंसिंग फिगर आता है उसे नेट प्रॉफिट न कहते हुए हम लोग क्या कहते हैं बोलो तो? आपको तो पता ही अभी बताने की जरूरत नहीं है। बराबर लिखा है क्या मैंने? यस और नो? नहीं बोलना, मत बोल।
Yes sir.
ठीक है सर, तो इनकम एक्सपेंडिचर से इधर मेरा सरप्लस निकलता है, और अगर जैसे वहां पे लॉस होता था तो यहाँ पे मैं इसे क्या कहता हूँ, डेफिसिट कहता हूँ। तो ये दो वर्ड है, that is surplus and deficit. बाकी आगे का एडजस्टमेंट भी फाइनल अकाउंट जैसा ही है। सरप्लस निकला तो सर क्या होगा, आपके कैपिटल में ऐड हो जाएगा और डेफिसिट आपके कैपिटल में से माइनस हो जाएगा। बैलेंस शीट तो मैं क्या ही बताऊं, बैलेंस शीट का फॉर्मेट एज it is है। बैलेंस शीट आपने कैसे निकाला था सर? बैलेंस शीट तो ऐसे ही था सर। क्या है कि आपका बैलेंस शीट में एक जगह लाइबिलिटी है, एक जगह असेट है। लेकिन इस चैप्टर में बेटा जो मुझे आपको सिखाना है कुछ वर्ड्स, क्या सिखाना है मेरे को ये भी पता है कि सर ते सर्व माहिती आम्हाला है ना। एक चीज याद रखो, देखो मैं आपको कुछ लॉजिक बताता हूँ, पे अटेंशन बेटा, है ना। ये रिसीट साइड है और ये पेमेंट साइड है, ठीक है। अब थोड़ा मैं हैंडराइटिंग छोटा करता हूँ। ये मेरा इनकम एंड एक्सपेंडिचर का, एक मिनट में सब चीजें ना छोटे छोटे फॉर्म में लिखता हूँ तो तुमको समझेगा, बिना कुछ बताए बिना कुछ सिखाए भी कितनी चीजें टेक्निकल फॉर्म में तुम सीख सकते हो बता रहा हूं मैं।
जस्ट अ मिनट, कुछ मैं एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा हूँ। प्रीवियस ईयर क्या रहता है, करंट ईयर क्या रहता है, मैं कल सीखूँगा। तो कल, कल जो तुमको एक्स्ट्रा टाइम देना उसमें यही कराना है मेरे को, ठीक है। ये मेरा है रिसीट एंड पेमेंट साइड, भावनाओं को समझ लेना। ये मेरा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर, और दूसरा क्या बनता है, बैलेंस शीट। सिर्फ आपके स्क्रीन पे I hope दिख रहा है सारी चीजें। तो सर यहाँ पे रिसीट साइड को जो भी अमाउंट रहते हैं वो किधर जा सकते हैं पता है? सिर्फ दो जगह जा सकते हैं। बताओ कौन सी दो जगह जा सकते हैं, लॉजिकली सोच के बताना, कौन सी दो जगह जा सक-, जा सकते हैं बताओ।
Income and asset.
Sir ये रिसीट साइड है तो रिसीट साइड है तो सर या तो वो जाएगा इनकम, नहीं तो हो जाएगा लाइबिलिटी, असेट नहीं सर लाइबिलिटी। या तो जाएगा इनकम, नहीं तो हो जाएगा लाइबिलिटी। फॉर एग्जाम्पल मैं तुमको एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा बेटा, सिर्फ ध्यान देना, ठीक है। रिसीट साइड को दिया है रेंट, रेंट रिसीव्ड। अब रेंट रिसीव्ड तेरा किधर जाएगा? या तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर के बाद ऑब्वियस कौन से साइड जाएगा बेटा, इनकम, इनकम साइड जाएगा कि नहीं जाएगा, बोल यस और नो।
Yes sir.
हाँ, मतलब ये एक्सपेंडिचर है, ये इनकम, मतलब ऐसे भावना है समझना। सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन तुम्हारा नॉर्मल इनकम है तो किधर जाएगा, इनकम साइड जाएगा कि नहीं जाएगा बोलो तो।
हाँ सर।
हाँ, उसके बाद वो तुमको लीगसी ये सारे वर्ड में समझाओगे, ये तो टेंशन मत लो। डोनेशन फॉर स्पेशल पर्पस, ये सब सिखाना है, मैं सिखा नहीं रहा हूं, मैं तो सिर्फ कल सिखाने वाला हूँ जो भी है। Donation for building, special purpose के लिए डोनेशन है तो सर इधर इनकम साइड जाएगा नहीं तो लाइबिलिटी, और स्पेशल पर्पस के लिए तो कौन से साइड को जाएगा, लाइबिलिटी साइड जाएगा, बराबर है कि नहीं। तो सर एक बात की उसमें भी तुमको मैं कितना सिंपल करके दे रहा हूं, तो मैंने जो कहा तो सर जब हम सीखेंगे कुछ बातें तो एक चीज जो सर आप बता रहे हो कि जैसे सर यह रिसीट साइड और ये पेमेंट साइड, तो रिसीट साइड को जितने भी अमाउंट होते हैं वो दो ही जगह पे उसका पोस्टिंग जाएगा, ऐसे हमें सोचना है। जब मैं कल सिखाऊँगा लॉजिकली कंसेप्चुअली सारे बातें सिखाऊँगा, बट तुम तुम्हारा पहले तो लोड कम कर लो बेटा। तो सर ये देखो, ये है इनकम एंड एक्सपेंडिचर का, this is my expenditure side, this is my income side, this is liability and this is asset. तो सर यहाँ पे अगर सब्सक्रिप्शन है और सब्सक्रिप्शन मेरा नॉर्मल इनकम है तो जिंदगी में हमेशा इसको इनकम साइड को ही पोस्ट करता था। सर अगर यहाँ पे डोनेशन आ रहा था, क्या आ रहा था, डोनेशन आ रहा था सर, तो डोनेशन अगर जनरल है तो इनकम साइड को, लेकिन अगर स्पेशल है, क्योंकि आपको पता है कि एडजस्टमेंट आती थी, देखो अगर आपको याद है, मुझे तो पता है रहेगा ही कि आप लोगों ने ना एक सम कभी तो भी सॉल्व किया ही रहेगा, 50% डोनेशन टू बी कैपिटलाइज, ऐसे एडजस्टमेंट देखा था क्या बेटा, याद आ रहा है क्या
Yes sir.
Yes.
वो मोटे मोटे तौर पे? तो हमने क्या किया था, अब Receipt side है तो दो ही जगह इफेक्ट जाएँगे, एक 50% डोनेशन कैपिटलाइज, सपोज डोनेशन 1 लाख रुपया दिया था तो 50 लाख चला जाना चाहिए बेटा तेरे इनकम साइड को, और सॉरी 50,000 1 लाख में से, और 50,000 जाना चाहिए लाइबिलिटी साइड को।
Yes, sir. Yes, sir.
मतलब तुम तुम्हारे दिमाग को पहले फिक्स कर लो कि रिसीट साइड का आइटम इधर जाएगा तो इनकम, नहीं तो जाएगा लाइबिलिटी, बाकी किधर जगह जा ही नहीं सकता।
ठीक है? और ओपनिंग बैलेंसेस को हाथ भी नहीं लगा रहता, कल मैं सिखाऊँगा। बच्चे वो भी किधर ना किधर पोस्ट करके आते हैं, बोलते अरे सर हमारा समझ नहीं। ठीक है बेटा, जान दे, कल सब बताऊँगा। अभी मुद्दे की बात करता हूँ ताकि थोड़ी थोड़ी बातें तेरे को समझ में आ जाए। सर उसी तरह मालिक आपका ये जो अकाउंट है sir receipt and payment sir उसमें मैं आपको कहता हूँ कि पेमेंट साइड के आइटम, एक minute sir, income and expenditure में क्या है सर ये? ये एक्सपेंडिचर है, ये इनकम है, और बैलेंस शीट में जस्ट अ मिनट, सिर्फ सुनो इस लेक्चर को और ध्यान से समझो, ये लाइबिलिटी है और ये असेट है। तो पेमेंट साइड के सारे आइटम किधर जाएँगे sir? Either your expenditure side और your asset side, that's it. पहले इस बात को समझ लो, समझ में आया क्या सर? यहाँ पे लिखा हुआ है सैलरी, किधर जाएगा बोलो तो? बोलो ना पेमेंट side को।
Expense
Sir
Expenditure
expenditure
expenditure उठा के डाल दिया, अभी ट्रेडिंग नहीं, यानी पीएन इधर लिखा है वेजेस, किधर जाएगा?
expenditure
expenditure. Sir कितना सॉर्टेड है यहाँ पे, तो इधर दिखा है कैरेज इनवर्ड, किधर जाएगा?
expenditure expenditure account
expenditure
इधर लिखा है कैरेज आउटवर्ड, किधर जाएगा?
expenditure
sorted मालिक।
expenditure
देखो फाइनल अकाउंट में तो भी इतना दिमाग लगा था। इधर मैं तुमको पहले ये रियलाइज करा दूँ कि एनपीओ ये सबसे फालतूगिरी चीज है, सबसे इजी चीज है, तुमने उसे कॉम्प्लिकेटेड बनाया है। वो previous year, current year, next year, एक दो एडजस्टमेंट जो सच में डिफिकल्ट तुमको लगती है लेकिन है नहीं, बस वो दो एडजस्टमेंट आ गए तो फिर क्या ही था सर। यहाँ पे लिया है फर्नीचर, पर, परचेस में पेमेंट साइड को दिया है फर्नीचर, किधर जाएगा?
asset
Assets.
asset.
Side को सर। तो याद रखो तुम्हारे रिसीट एंड पेमेंट क्वेश्चन में मालिक जो तुमको दिख रहा है बेटा उसमें से पेमेंट साइड को इधर तुम्हारा ट्रांजेक्शन जाएगा एक्सपेंडिचर साइड, नहीं तो जाएगा असेट साइड। इस कर के अलावा किधर दूसरी जगह सोचने का नहीं। लेकिन क्या पता बच्चा बोलता है अरे सर चार, अरे भाई रिसीट साइड तो दो, एक तो इनकम नहीं तो लाइबिलिटी, पेमेंट साइड तो दो, तो एक्सपेंडिचर नहीं तो असेट, that's it बेटा, बाकी कुछ सोचने का नहीं। और तेरे को एक सिंपल बात बता दो, पेमेंट साइड को ना रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट है। अभी रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट क्या रहता है? कैश बुक रहता है। मैं कल सिखाऊँगा सब बातें, तो तू टेंशन मत लेना कि आज तो ये फिल करके अकाउंट कितना इजी है। ये receipt and payment it is your which account, cash book जैसा कैश अकाउंट ऐसे है। तो, तो यहाँ पे तू देखता होगा लास्ट में कैश आता है ऐसे, बाय कैश इन हैंड दो हजार सपोज, और कैश दो हजार लिखना, हाँ, और कैश एट बैंक सपोज एक हजार। तो ये बैलेंसेस पता है आपको किधर जाते हैं बताओ तो। अब ये पे, पेमेंट साइड है, अब पेमेंट साइड के बैलेंस दो ही जगह जा सकते हैं, या तो कौन से साइड?
एक्सपेंडिचर
एक्सपेंडिचर साइड नहीं तो कौन से साइड बेटा?
एसेट
Asset side.
असेट साइड अब मेरे को बता cash at bank and cash in hand expenditure side को जाएगा क्या?
Asset side.
नहीं तो ये
नहीं।
No sir.
बट ऑब्वियस कौन से साइड को जाएगा?
Asset side.
असेट साइड को
Asset
Asset.
असेट साइड खत्म हो गया सर। और ओपनिंग को किधर भी हाथ नहीं लगाने का, मैं बताऊँगा क्या? तो बाकी सब तुमको आएगा और वहाँ पे रिसीट एंड पेमेंट में क्या होता है वो भी सुन ले तो अभी। मतलब मैंने कुछ बाकी टीचर की तरह इसे तुमको डराया नहीं कि भाई याद रखो, सभी चीज़ बताने आती मेरे को कि कैश बुक में ना रिसीट एंड पेमेंट में करंट ईयर के आइटम्स आती है, प्रीवियस ईयर की आइटम आती है, फॉलोइंग ईयर के आइटम्स आती है, लेकिन ना इनकम एंड एक्सपेंडिचर में सिर्फ़ करंट ईयर के आइटम्स आते हैं। बताएँगे, वही वही फालतू गिरे जिसकी वजह से तुम डर रहे हो, और वो क्या दो तीन मिनट का कंसेप्ट नहीं है। लेकिन उसके अलावा अब मैं तुमको और एक चीज़ बताना चाहता हूँ, और फाइनल अकाउंट पे क्यों इतना टाइम दिया अब तुमको समझेगा। सर यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे ध्यान दो कि ये रिसीट एंड पेमेंट है, बराबर सर, ये रिसीट एंड पेमेंट साइड है। यहाँ पे पेमेंट साइड को सर लिखा हुआ है सैलरी, ठीक है सर, यहाँ पे लिखा हुआ है सैलरी, और एक एडजस्टमेंट है सर, एडजस्टमेंट में लिखा है आउटस्टैंडिंग सैलरी, कितना करंट ईयर का सर दो हज़ार रुपया आउटस्टैंडिंग सैलरी है, और मेरा इधर दिया हुआ पेमेंट साइड को सैलरी कितना है बीस हज़ार रुपया। तो सबसे पहले तो बताओ मुझे पेमेंट साइड को सैलरी दिया मतलब बेटा ये किधर जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर के, बोल तो कौन से साइड जाएगा इनकम के एक्सपेंडिचर।
expenditure.
Expenditure.
Expenditure account.
लॉजिक है ना सर, सैलरी अगर दिया है सर तो सैलरी किधर जाएगा सर, ये इधर जाएगा। लेकिन हमने जो फाइनल अकाउंट में सीखा सर इनर कॉलम और आउटर कॉलम, तो यहाँ पे मेरे को दिख रहा सर आउटस्टैंडिंग सैलरी एडजस्टमेंट है, तो इसको टिक आएगा, सैलरी का ये बीस हज़ार अमाउंट किधर आएगा, इनर कॉलम में लिखूँगा मैं, अबे लिखते आना, हाँ इनर कॉलम में लिखूँगा। और आउटस्टैंडिंग सैलरी के दो इफ़ेक्ट क्या जाते हैं बेटा बोल तो, एक सैलरी में ऐड हो जाएगा, एक इफ़ेक्ट ऐड हो जाएगा, और दूसरा इफ़ेक्ट किधर जाएगा बैलेंस शीट में, बोलो कौन से साइड को।
liability.
Liability side.
Liability.
तो सर ये तो नॉलेज हमने इधर ही पढ़ा था फाइनल अकाउंट में, अच्छा वही तो है, क्या एनपीओ में नया सीख रहा है, कुछ भी नहीं। और एक एडजस्टमेंट आती सर, तुमसे जब देखते जाओ तुम क्या हो रहा है, कुछ कुछ नया नहीं हो रहा है सर, ये सिर्फ़ तुम्हारा डर था जिसकी वजह से तुम लोग ढोकलों की तरह इस चैप्टर को मतलब फालतू बारह मार्क्स हाथ के ही है। Receipt side and payment side, यहाँ पे दिया है फर्नीचर और नीचे दिया है depreciation on furniture ten percent. अब मेरे को बता बेटा फर्नीचर किधर जाएगा, पेमेंट साइड को कि असेट साइड को?
Asset side.
Asset
Asset.
बैलेंस शीट में असेट साइड को
Asset side.
Asset.
फर्नीचर और डिप्रिसिएशन दिया है तो इनर कॉलम में जाएगा। फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए अमाउंट है, वन लाख रुपीज, और टेन परसेंट डिप्रिसिएशन आया मालिक, तो अब मेरे को क्या समझता है सर, एक लाख में से दस हज़ार माइनस कर दो, एक इफ़ेक्ट इसमें से आउटर कॉलम में नब्बे हज़ार जाएगा और दस हज़ार का दूसरा इफ़ेक्ट किधर जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कौन से साइड को जाएगा बोलो, एक्सपेंडिचर साइड को जाएगा।
expenditure.
Expenditure side.
तो खत्म सर, ये तो हमने फाइनल अकाउंट में भी सीखा था, हाँ सीखा था ना। तो सर इसमें क्या नया है, जो नया है वो सीखेंगे, तो बाकी इस चीज का लोड मत ले, करंट ईयर प्रीवियस ईयर हर चार्ज हर साल तेरा करंट। अच्छा और एक चीज, और एक चीज, माँ कसम अब तुमको, तुम बोलोगे सर मतलब अब तक हमारे साथ सिर्फ धोखा किया गया, पे अटेंशन बेटा सुन।
ये अभी ये मिलेगा तुमको, मेरे मन के नहीं बता रहा ये, तुम ही बोलोगे सर क्या सच में ऐसा है? हाँ, this is my receipt side and this is my payment side. यहाँ पे आता है एडवर्टीजमेंट, अब तू ही ध्यान से सुन, एडवर्टीजमेंट फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड, और नीचे लिखा है फॉर फाइव ईयर्स। अब ये कैसा एडजस्टमेंट है तुमको पता है ना, कैसा एडजस्टमेंट है? डेफर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वाला एडजस्टमेंट है। मतलब सर एकदम सॉर्टेड है, कुछ टेंशन नहीं लेने का बेटा। अगर पचास हजार कितने साल का है, पांच साल का है, तो हर साल का कितना हो जाएगा बोल तो बेटा?
दस हजार।
Ten thousand.
Ten thousand, ten thousand, ten thousand, ten thousand, तो पांच साल डिवाइड कर दो सर पांच साल के लिए तो। और हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट हो, सिर्फ कौन से ईयर की बात देखते sir? Only for current year. तो सर बाकी बाकी का सर, ये बाकी का जो रामायण महाभारत है वो क्या है सर?
Current year.
वो एडवांस में मैंने पैसा भर दिया है, पेड कर दिया है, तो ये मेरा असेट हो जाएगा। तो ये जो चालीस हजार है वो कौन से साइड को जाते हैं सर? असेट साइड को जाते हैं। और मेरे P and L, P and L word use कर रहा हूं मैं, इनकम एक्सपेंडिचर ने जो सीखा था तुमने, और तुम्हारे पी एंड एल में कितना जाता था? दस हजार जाता था। यस और नो बोलो तो, हाँ या ना?
Yes.
Yes sir.
दस हजार जो करंट साल का है वो जला जाता था, और जो एक्स्ट्रा तुमने पेड किया है चार साल का वो तुम्हारे असेट साइड को जाता था। तो यहाँ पे हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना रहे सर। तो यहाँ पे ट्रीटमेंट कैसा था सर? तो यहाँ पे ट्रीटमेंट ऐसा था कि जब तुमने लिखा, क्या लिखा? Income and expenditure. Now pay attention बेटा, अपन सीख रहे इनकम एंड एक्सपेंड एनपीओ, ठीक है, दिस इज योर एक्सपेंडिचर। तो तूने लिखा यहाँ पे एडवर्टीजमेंट, इनर कॉलम में लिखा पचास हजार, एक दो तीन चार, हाँ। फिर तूने माइनस किया, कौन सा एडवर्टीजमेंट? प्रीपेड वाला एडवर्टीजमेंट, पी है प्रीपेड वाला, कितना? चालीस हजार प्रीपेड है। कैसे समझा सर? एक साल का दस हजार, तो पांच साल का पचास हजार। मैं कौन से साल का अकाउंटिंग कर रहा? एक साल का। तो इस साल से रिलेटेड कितना जाना चाहिए आउटर कॉलम में? सर दस ही हजार जाना चाहिए। ठीक है सर, तो दस ही हजार आउटर कॉलम में गया। और मेरे मालिक बचा हुआ चालीस हजार दूसरा इफेक्ट किधर जाएगा? बैलेंस शीट में बोलो कौन से साइड को? असेट साइड को, प्रीपेड एडवर्टीजमेंट।
एसेट।
सर ये इफेक्ट है इसमें, ये भी एडजस्टमेंट है। अब मेरे को बताओ और क्या चाहिए जिंदगी में? कुछ भी नहीं चाहिए। ओके, और एक चीज तुमको एक सिंपल सवाल पूछता, सिर्फ मेरी बातों को सुनते जाओ और तुमको फिर वो ना अभी वो मैं बताने जा रहा हूं जो शायद तुमको डिफिकल्ट लगता था लेकिन है नहीं। ठीक है बेटा, ध्यान से सुनना, ठीक है, ध्यान से सुनना करके, और मेरे को आंसर देना जो होशियार रहेगा। और ये आंसर जिसको आ गया तो उसको जिंदगी में कुछ भी ऐसे इस, और मैं बाद में बताऊंगा उस चीज थी क्या। ये है चंगिस्तान, ठीक है, यंगिस्तान का भाई चंगिस्तान। चंगिस्तान के पास लॉलीपॉप खाता था चंगिस्तान लॉलीपॉप, ध्यान से रुकना, नाम भी याद रखना। चंगिस्तान के बाद दो लॉलीपॉप थे शुरुआत में, ठीक है, दो लॉलीपॉप थे। चंगिस्तान ने पूरे साल में और दस लॉलीपॉप खरीदे, ठीक है, कितने खरीदे? दस खरीदे। और बाद में चंगिस्तान बोलता है मेरे पास अभी छह ही लॉलीपॉप है, तो चंगिस्तान ने खाए कितने?
सर सवाल एकदम सिंपल है। चलो तुमको छह में डाउट आएगा ना, चंगिस्तान ने कितने खाए हुई बोलता, चंगिस्तान ने आठ लॉलीपॉप, आठ है चंगिस्तान के पास अभी, तो खाए कितने, उसका आंसर दो मेरे को। सर क्वेश्चन रिपीट करते क्या? चंगिस्तान के पास दो लॉलीपॉप थे, चंगिस्तान ने दस लॉलीपॉप खरीदे, अभी चंगिस्तान के पास आठ लॉलीपॉप पड़े हुए हैं, तो चंगिस्तान ने खाए कितने?
चार।
ये कुछ भी बोलता, सच है क्या रे?
चार।
चार खाए क्या? कैसे लॉजिकली बराबर है क्या? बाकी बच्चे ही बोलो ना, चंगिस्तान मत बनो। कितने खाए होगे बोलो? सर वापस चार खाए
चार सर।
दो ही खाए।
Four sir.
सर, पक्का हंड्रेड परसेंट लॉक कर दूं क्या चार?
चार।
Yes sir.
हाँ।
श्योर
हाँ।
सर? पहले तो जान दो चार गया बाढ़ में, अभी इसके पार्ट से आठ पड़े हुए हैं, तो आठ पड़े ये तो श्योर है ना, ये स्टॉक हुआ क्या इसका? यस और नो? जो आठ
Yes sir.
Yes sir.
पड़े हैं वो उसका स्टॉक हुआ क्या?
Yes sir.
और जो मेरा स्टॉक है मेरे पास पड़ा हुआ है क्या, वो बैलेंस शीट के असेट साइड को चला जाएगा क्या? पहले हाँ या ना में आंसर करने का।
हाँ।
Yes sir.
हाँ सर, तो बैलेंस शीट के असेट साइड को तो स्टॉक चला जाएगा सर, आठ पड़ा हुआ है तो ठीक है, ये आठ चला गया, ठीक है।
Yes.
अब सर मैंने जो खाया ना खाया वो एक्सपेंडिचर साइड को जाता है। अब कितना खाया मैंने ये तुमने ही बताया कि सर अगर उसके पास शुरुआत में दो लॉलीपॉप थे, फिर उसने दस खरीदे, तो टोटल उसके पास लॉलीपॉप कितने हो गए सर? बारह। और तुम कह रहे हो कि सर आठ पड़े हुए हैं तो खाए कितने? तो सर बारह में से आठ माइनस कर दो, चार क्या रहेंगे, खाया रहेगा, तो एक्सपेंडिचर साइड को चार जाएगा। ये कंजम्पशन वाला स्टॉक जो कंसेप्ट था ना, स्टेशनरी कंज्यूम वाला, तो तुमको कैसे देते थे एडजस्टमेंट, कल आएगा तो मैं बताऊंगा तुमको ऐसे एडजस्टमेंट देते हैं कि opening stock of your stationery is ten या two, sorry opening stock two, during the year purchase किया टेन एंड क्लोजिंग स्टॉक है एट, बताओ कितना स्टेशनरी कंज्यूम किया। अब ढोक लो, इतना सिंपल था जब तुमने जैसे लॉलीपॉप का आंसर दिया ये दोनों से बारह, तेरे पास पड़े हुए आठ है, तो तूने कंज्यूम कितने किए रह गए चार, और जो कंज्यूम किया वो किधर जाता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के एक्सपेंडिचर साइड। भावना समझ ली का तुम्हारा थोड़क्यात?
हाँ सर।
जो कंज्यूम वाला एडजस्टमेंट तुमको डिफिकल्ट लग रहा होगा ना, वो तो करे करेंगे, तो, तो कल देखेंगे सब चीज क्या है कैसे है। बट बेटा एनपीओ जैसा सुंदर सिंपल सॉर्टेड चीज कुछ नहीं है। हाँ दो ही चीजें डिफिकल्ट तेरे को लग रही होगी आज तक, वो बार बार तूने सब्सक्रिप्शन देखा ना इसीलिए। अब उसमें भी ना एक चीज आती है, मतलब तुमको क्या गहराई से समझना है वो समझो, मैं तुमको वो भी बताता हूँ। सर प्रॉब्लम किधर आता है मैं तुमको बताता हूँ कि एनपीओ में कहाँ पे झोल हो रहा है। सर एनपीओ में ना ये जो तुम्हारा रिसीट साइड है, रिसीट्स एंड पेमेंट साइड का ये जो रिसीट साइड है, यहाँ पे लाइफ मेंबरशिप फीस दे दिया। अब लाइफ मेंबरशिप फीस ये कैपिटल रिसीट है या रेवेन्यू, ये मुझे तुझे समझाना है। अगर ये कैपिटल रिसीट है तो मैंने कहा था दो ही जगह जाता रिसीट साइड ऐसे भी, या तो इनकम साइड नहीं तो कैपिटल साइड। तो लाइफ मेंबरशिप फीस कहाँ जाता है बोलो तो?
बोलो ना। वन टाइम फ़ीस पेड किया, Subscription नहीं, तेरा लाइबिलिटी साइड को चला जाएगा।
Liability.
ये तुझे सिर्फ़ समझाना है मुझे राजा। तुझे डोनेशन समझता है कि रिसीट साइड को जाएगा, लेकिन स्पेशल डोनेशन आया तो लाइबिलिटी को क्यों जाएगा वो बताना है। तुझे लेगेसी का मतलब क्या होता है ये मुझे समझाना है। बाकी तो प्रीवियस ईयर करंट ईयर। अच्छा सर ये जो ओपनिंग बैलेंस शीट था ना वो भी तुमको डर है सर, कभी कभी ओपनिंग बैलेंस शीट में इधर आउटस्टैंडिंग दिखाते हैं, फिर वो इधर कुछ तो ऐड करने रहता है। बेटा ये सब ना डरावनी बातें थी जो क्लास वालों ने डराया था अब तक। कल तेरा एकदम सॉर्टेड कर दूँगा मैं पूरा पूरा एनपीओ। मतलब अब मेरे इतने लेक्चर से एक चीज तो एकदम सॉर्टेड है, समझी रहेगी कि एनपीओ फाइनल अकाउंट का भाई है। मतलब सारी चीजें उसमें इतनी डिफिकल्ट है नहीं, और अगर तुमको फाइनल अकाउंट पे कॉन्फिडेंस आया तो एनपीओ 80% चीज में तुमको दिक्कत नहीं आनी चाहिए, 90% में नहीं आनी चाहिए। 10% चीजें करनी है वो तो मैं हूँ, और प्रैक्टिस करने के लिए मैम भी रख, मैम भी है। तो चीजें सॉर्टेड हो गई और तुम्हारे साथ भले तुमने जीरो से चालू किया कोई फर्क नहीं पड़ता, एनपीओ अपन फर्स्ट अटेम्प्ट टैली करेंगे, कितना भी कुछ भी रहने दे। अभी तो मैंने सम सिखाया भी नहीं, अब सिर्फ मैं वही जनरल बातें कर रहा था कि भाई ऐसा वैसा ये वो फलाना देखना। अब मेरे को सब्सक्रिप्शन बताना है और करंट ईयर पास्ट ईयर क्या होता है वो समझाना है, ठीक है बेटा। अब जैसे कि एक सिंपल बात करता हूँ, एक सिंपल बात करता हूँ, तो थोड़े ध्यान से देखना और मेरे को चीजों को पहले समझना और बाद में आंसर करना, डायरेक्ट घाई नहीं करने की आंसर करने की, ठीक है। एकदम सिंपल चीज समझ ले, घाई करूच नको कि सर मैं मैं उत्तर देता हूँ, बिल्कुल नहीं करने का बेटा। रिसीट एंड पेमेंट का, अच्छा मैं गलत इस पे आ गया, एक मिनट रुको, दूसरे पॉइंट पे आता, ये रहा बेटा रिसीट एंड पेमेंट। अभी तू पहले सुन ले, पहली भावनाएँ पूरी सुन, फिर आंसर करना, घाई मत कर, तू भी किधर नहीं जा रहा, मैं भी किधर नहीं जा रहा, इधर ही अपन। बेटा रिसीट एंड पेमेंट का एक नेचर है, वो बंदा, वो जो अब मैं बता रहा हूँ, वो बंदा पास्ट में भी रहता, प्रेजेंट में भी रहता और फ्यूचर में भी रहता। मतलब सर पे अटेंशन राजा, तुम्हारा करंट ईयर है 2021, मैं अज्यूम करता हूँ, ठीक है। तो पहले मेरे मालिक ये समझो, सर क्या समझाता हूँ, पे अटेंशन समझ लो फिर आंसर करना। मेरा करंट अगर दो ईयर अगर 2020-21 है तो बेटा प्रीवियस ईयर क्या होगा बोलो तो,
Twenty twenty.
और नेक्स्ट ईयर क्या होगा बोलो तो।
Twenty two.
Twenty twenty two.
तो बेटा ये होता है करंट ईयर अगर ये है तो प्रीवियस ईयर कहते हैं 2020 को और नेक्स्ट ईयर कहते हैं 2022 को। पहले तो ये समझ ले, आधे जनता कुछ समझता नहीं, दिमाग में कुछ है तो नहीं, लेकिन बोलते हो सर तक, अरे भाई कितना सॉर्टेड है। अगर तेरा तेरे को बोला थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, तेरा करंट ईयर 2021 हो गया, प्रीवियस ईयर 2020 रहेगा और तेरा नेक्स्ट ईयर क्या रहेगा 2022, ठीक है। तो तू एक लॉजिक सुन, पहले एक बात सुन ले, अभी इसी पे मैं आगे बढ़ता हूँ। रिसीट एंड पेमेंट में सपोज जस्ट इमेजिन, ये मैं ड्रॉ कर देता हूँ। रिसीट एंड पेमेंट का रिसीट साइड है, इसमें पूरे दुनिया का पास्ट का भी फ्यूचर का भी यानी प्रेजेंट का भी सब कचरा भरा रहता है, ठीक है बेटा। तो ध्यान से सुन, यहाँ पे रिसीट साइड को सब्सक्रिप्शन ही बताता मैं, एकदम ध्यान से सुन, सब्सक्रिप्शन ही बताता। रिसीट साइड को मेरा सब्सक्रिप्शन का अमाउंट 2020 का मिला था एक हजार रुपया, 2021 का मिला था 2000 रुपया, और 2022 का एडवांस में मैंने ले लिया 3000 रुपया। ये रिसीट एंड पेमेंट का नेचर है, क्योंकि ये बोलते हैं ना कि सब आने दो, सब आने दो, मेरे को सब चलेगा, करंट प्रीवियस सब सब। लेकिन इधर से मेरे को बताओ दो जगह P P and L, sorry मतलब income and expenditure and balance sheet में कहाँ पे, यहाँ इस रिसीट साइड के कहाँ पे इफेक्ट जाएँगे? दो ही जगह जाएँगे। इनकम एंड एक्सपेंडिचर के कौन से साइड को जा सकता है? रिसीट साइड है तो ढोकले यहाँ से किधर इफेक्ट उठेगा बोलना, इनकम साइड को।
Income.
Income.
और income side, Income side को नहीं गया तो कौन से साइड को जाएगा?
Income.
Asset.
ए ढोकले इतना मारूँगा ना भाऊ, उधर आपको इससे मारता ना क्या
Liability. Liability sorry sorry.
Liability.
Liability liability
अच्छा तो सामने और जरा सर आपट के ना इसे दो बार बेंच पे मार देता है।
Liability.
किधर जाएगा बेटा बोल?
liability
Liability.
Liability ना, तो श्योर है इधर किधर जाएगा, इधर किधर जाएगा मेरे भाई?
Liability.
एक तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर के कौन से साइड को? एक्सपेंडिचर, ये, ये एक्सपेंडिचर, ये expenditure, ये एक्सपेंडिचर, इतना मारूँगा ना इनकम साइड को ढोकले मेरे पीछे पीछे मत बोल।
expenditure
Income side.
Income और बैलेंस शीट में किधर?
Asset.
हाँ बेटा तो आईना देख ऐसे
Liability.
Liability.
है ना, वो दो बार नॉनसेंस Side दो जगह जा सकता है, एक, एक तो किधर तुम्हारा इनकम, नहीं तो किधर लाइबिलिटी।
liability.
अब मालिक ध्यान से सुन, एक रूल है, क्या रूल है? इनकम एंड एक्सपेंडिचर बोलता पास भी गया खड्डे में, फ्यूचर भी गया खड्डे में। मैं रहता प्रेजेंट मोमेंट में। Shri Shri Ravishankar Maharaj, live in the present moment, breathe in breathe out, खत्म मालिक, विषय खत्म। इनकम एक्सपेंडिचर बोलता करंट ईयर से मेरे को लेन देना है, मेरे को पता नहीं साला फ्यूचर में क्या होगा, तो भाई मेरे इससे मेरे को एक चीज समझता कि 2021 का ही अमाउंट किधर जाएगा बताओ।
Expenditure.
ए नॉनसेंस, ये रिसीट मतलब क्या है?
Income.
रिसीट, अरे अंधे चश्मे लगा के ढोकले,
Income.
Income.
ये कौन सी साइड है, ये क्या है?
Income sorry.
रिसीट, सॉरी क्या सॉरी, उधर पेपर वाला सॉरी वो सुनने का नहीं। रिसीट साइड है तो दो जगह, एक किधर
Income.
Income, नहीं तो किधर लाइबिलिटी।
Liability.
Liability.
पहले बाकी जाने दे, बाकी कचरा एकदम करने का नहीं। तो सर मेरी पहली बात ये थी कि सर रिसीट एंड पेमेंट सब कचरा लेता है, लेकिन इनकम और एक्सपेंडिचर सॉर्टेड है मालिक। Shri Shri Ravishankar Maharaj, live in the present moment, खत्म। तो मेरे को 2021 की बात बताने की, तो मेरा सब्सक्रिप्शन इधर क्योंकि अलग अलग अमाउंट दिया है बेटा, क्योंकि ये भी तेरे सम में आता है, तो इधर से सिर्फ एक ही बात उठाऊँगा, 2000 सॉर्टेड, खत्म। इसका तो कुछ लेना देना है नहीं, ये किधर भी नहीं जाएगा तेरा। अगर ओपनिंग बैलेंस शीट में एक ही हजार था, यहाँ पे 1000 दिया तो खत्म हो गया, मैं बताऊँगा बाद में। लेकिन अब एडवांस में लिया हुआ सब्सक्रिप्शन तेरे पास है, पैसा एडवांस में लिया, अब एडवांस में लिया हुआ इनकम में तो जाएगा नहीं, तो बट ऑब्वियस इनकम एक्सपेंडिचर छोड़ा तो दूसरा बैलेंस शीट में जाएगा, और बैलेंस शीट में रिसीट साइड का आइटम कौन सी साइड को जाता?
लायबिलिटी.
तो खत्म। सब्सक्रिप्शन रिसीट Advance ये तेरा इधर चले जाएगा, तेरा सम खत्म हो गया बेटा।
Liability.
सर क्या मज़ाक कर रहे, इतना सिंपल था। हाँ इतना सिंपल था। ये मैंने तेरे को ना सिर्फ़ एकदम झलक दिया है। रिसिप्ट साइड को इतना अगर सॉर्टेड दिया है तो एकदम भारी, नहीं तो ये देख टोटल छह हजार था ना, अभी डेमो देख तो सिर्फ, और तू देखते रहे। मैं कभी मेरे मेरे आज तक के सेशन में कभी तुमको प्रैक्टिस नहीं करवाई, जितना ही बोला भाई सिर्फ मैंने लेक्चर पे ध्यान दो। ये छह हजार में कैसे होता बताए, सुन अभी ढोकले यहाँ पे ध्यान दे, और पूरा रिसीट एंड पेमेंट ना तेरी आँखें और कान खोल के यहाँ पे ध्यान दे। रिसीट एंड पेमेंट में रिसीट साइड को दिया है सब्सक्रिप्शन, ठीक है, अमाउंट है छह हजार, और नॉनसेंस जिससे तू डरता है ना वो बात यहाँ पे, मेरी भावनाओं का, मेरे मेरी भावना बहुत शुद्ध है, मैं तो, तो तुमको समझने के लिए इसे नॉनसेंस वॉनसेंस बोलता, बाकी तुम बहुत होशियार हो। नॉनसेंस क्या दिया है देख, in above subscription one thousand rupees added for previous year, वाह बेटा अब लगनी चालू हो गई। Two thousand for current year, अच्छा, and two three thousand for next year. बच्चा बोला अभी तो गया सर, विकेट गिर गया है, ठीक है, नेक्स्ट ईयर। अबे राजा तू अब क्या करना है तेरे को, तेरे को बनाना है इनकम एंड एक्सपेंडिचर। अब मेरे को बता बेटा, ठीक है, अब मैं ऊपर ले देता इस भावनाओं को थोड़ा, तो प्रॉपर ड्रॉ करता, तो सिर्फ देखते रहे, मजे ले सिर्फ। मैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर ड्रॉ करता हूँ। This is my expenditure side and this is my income side. पहले तो ये बताए छह हजार को एडजस्टमेंट है तो लिखू किधर, एक्सपेंडिचर की इनकम साइड, कौन से साइड का आइटम है, रिसीट साइड का, तो बता बेटा किधर लिखू। अरे बोलो ना।
Income.
Income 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 income.
हाँ तो ऐसे कब बोलोगे सर? तो इनकम Side में मैंने अंदर लिखा सब्सक्रिप्शन, कितना अमाउंट सर, छह हजार इनर कॉलम में लिखा। अब इसमें से कुछ तो माइनस करना है, क्या माइनस करूँ सर? ये बोलता है माझा एकदम सॉर्टेड है, मला फक्त प्रेझेंट मोमेंट मध्ये जगायचं है, तो पिछला का कचरा निकाल दे। तो सर इसमें था प्रीवियस ईयर का कितना हजार और नेक्स्ट ईयर का कितना तीन हजार, तो ये माइनस हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बोलो बेटा, यस और नो? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir yes sir.
Yes sir. तो मालिक मुद्दा एकदम क्लियर है। इसमें तूने क्या किया, इस छह हजार में तूने क्या किया माइनस, अब मेरा अगर 2021 ये करंट ईयर था तो जस्ट इमेजिन 2020 तेरा प्रीवियस ईयर होगा, प्रीवियस ईयर का ये 1000 तूने इसमें से माइनस किया, और नेक्स्ट ईयर मतलब 2022 का भी जो तेरे को मिला हुआ था वो तू इधर कचरा रखना ही नहीं चाहता, तेरे को सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में देना है, तो तू इधर भी माइनस किया, तो तेरा करंट ईयर का कितना अमाउंट बाहर गया बोल तो?
Three thousand.
अरे भाई three thousand Thousand, भाई पहले मैथ सुधारो, इतना तू कौन है, तू बहुत आंसर गलत दे रहा है, रुक अभी फटके देता।
Two thousand two thousand.
दो हजार, ये दो हजार आउटर साइड में जाएगा, तो ये तेरा डिफिकल्ट हो गया एक्चुअली, तेरे को लगता है ऐसे, लेकिन यही चीज पहले इतना सॉर्टेड दिया था तब तो बराबर समझा। ये देखो यहाँ पे तो तुमने बराबर बोला सर ये तो हमको लगेज दिख गया था, क्या दिख गया था सर, दो हजार ही ले लो, यहाँ पे कितना सिंपल लगा। और वही चीज थोड़ा घुमा के क्या दिया, छह हजार है, छह हजार में एक हजार ये एडेड है, तीन हजार ये एडेड है, कुछ नहीं बेटा माइनस कर दे। क्या इसका इफेक्ट समझा क्या रे तुमको एवरीबॉडी, यस और नो?
अरे हाँ या ना?
Yes sir.
हाँ लेकिन इसमें से दूसरा इफ़ेक्ट जो वहाँ पे भी दिया था बेटा, वो एज it is तेरा चला जाएगा। कुछ नहीं, तू तू सम मत कर, तू सिर्फ़ मेरी भावनाओं को यहाँ पे समझ ले। और ये जो एडवांस में मिला था ना, वो इधर चला जाता है लाइबिलिटी में साइड को। खत्म सॉर्टेड क्या टेंशन नहीं। समझ लगा। अभी तो कुछ समझ समझा ही नहीं मैंने तो कुछ तेरे को बताया ही नहीं है। मतलब ये तो सिर्फ़ मैं ये समझा रहा था कि ऐसे हम सीखने वाले कल जब हम करेंगे। तो तू एनपीओ का टेंशन ले मत राजा। एनपीओ दुनिया भर का सिंपल चैप्टर है। उसमें तेरे को ज़्यादा प्रॉब्लम आएँगे नहीं। और फाइनल अकाउंट पे रीजन था इतना टाइम देने का। और अगर ये हो गया तो तेरा एडमिशन रिटायरमेंट डेथ भी इससे में सिर्फ़ कनेक्ट करते जाऊँगा तुझे कि कनेक्ट करो कनेक्ट करो कनेक्ट करो, खत्म। तुम्हारा अकाउंट तुम बोलोगे साला इतना मतलब अकाउंट एक महीने का सिलेबस है, एक महीना भी कम मतलब ज़्यादा हो गया उसके लिए। टेंशन नहीं लेने का, सब खत्म होगा राइट सर साढ़े नौ बजे तक लेक्चर लो, क्या करूँ? कुछ घाई नहीं, कल से एक्स्ट्रा सेशन लेने वाला सम सॉल्व करूँगा राइट टाइमिंग में बताऊँगा, क्योंकि कल मैं बाकी कोई सेशन नहीं लेने वाला ऑफलाइन लेक्चर भी नहीं है कल तो कल टेस्ट है क्योंकि, और टेस्ट सब हमने रात कुछ भी करो, कुछ भी कैसे भी पढ़ो पढ़ो, आज सिर्फ़ मज़े लेने के फाइनल एनपीओ के एक दो सम देखने के, और सिर्फ़ एक किधर जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर की बैलेंस शीट इतना सिर्फ़ टिक करके रखो रैंडमली कोई भी सम उठाओ, तुम्हारी मर्ज़ी से करो। एट्टी परसेंट तुमको आएगा, ट्वेंटी परसेंट नहीं आएगा वो मैं कराऊँगा। अगले पाँच दिन में एनपीओ हर एक बंदे को आना ही चाहिए गारंटेड समझा क्या? यस और नो इतू सा लेक्चर सर समझेगा सब
Yes sir.
Yes sir.
Tension मत लो। जितनी बातें बोली इसका रिकॉर्डिंग अभी मैं अपलोड करता हूँ तो फटाफट से तुम लोग एनपीओ का एक सम उठाओ टेक्स्ट बुक में। कुछ नहीं, ज़्यादा लोड नहीं लेने का। सब्सक्रिप्शन क्या बात, मैं सब सिखाने वाला हूँ लेगेसी डोनेशन सब सिखाने वाला हूँ कल, लेकिन कल का टाइमिंग में पोस्ट कर रहा दो दो सेशन रहने वाले, थोड़े बड़े बड़े हो गए तो प्रिपेयर रहना। चलो thank you so much मिलते हैं कल टेक केयर।